और जिसका मुझे था इंतजार वो घड़ी आ गई है। जी हाँ, सीबीएसई ने सेशन 2021 और 22 का सिलेबस रिलीज कर दिया है आपके क्लास का। भैया सिलेबस तो पता होगा सबको, बिल्कुल पता होगा। अरे क्या सिलेबस दिया भाई सीबीएसई ने, मुआ, इतना इजी इजी चैप्टर। जी हाँ, ऐसा ही कुछ आज का चैप्टर है, is matter around us pure. ये चैप्टर बड़ा इजी है, नहीं बिलीव हो रहा है, नहीं बिलीव हो रहा है, चैप्टर को पढ़ के देख लो यार। ये आपके हाफ ईयरली में सबसे पहला चैप्टर है जो आएगा, अच्छे से पढ़ना बिल्कुल एकदम। तो अपने कमर की पेटी बांध लीजिए, आज तुम बिल्कुल हिल जाने वाले हो मेरे भाई, क्योंकि इस चैप्टर के इस वीडियो में हमने सारे ब्रह्मास्त्र यूज कर दिए हैं। चाहे वो थ्री डी एनिमेशन की बात हो, प्रैक्टिकल एक्टिविटीज की बात हो, सभी इस वीडियो में रखा है ताकि आपके लिए एक्सप्लेनेशन हो जाए super easy. Line by line NCERT का यूज किया है, लेकिन बिल्कुल मजेदार तरीके से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं class 9 के science का chapter number 2, is matter around us pure. क्या हमारे अगल बगल की चीजें शुद्ध हैं? स्टार्ट करते हैं, पढ़ते हैं, देखते हैं कि क्या सचमुच हमारे अगल बगल की चीजें शुद्ध हैं या मिलावटी हैं मेरे भाई। ये तो चैप्टर पढ़ने के बाद पता चलेगा। कुछ बैकग्राउंड है चैप्टर का। अच्छा, तुम कभी भी दुकान पर जाते हो, तुम कभी भी किराने की दुकान पर जाते हो, तो तुम क्या कहते हो? मान लो तुम्हें घी लेना हुआ, क्या बोलोगे कि भैया हमें शुद्ध देसी घी दे दो। दुकानदार एकदम चमचमाता हुआ पैकेट निकालेगा, बोलेगा ये लो शुद्ध देसी घी। लिखा तो रहता है प्योर घी, लेकिन क्या सचमुच वो शुद्ध होता है? बिल्कुल ऐसे ही दूध की बात कर लें, नमक की बात कर लें, इन सभी के पैकेट पर लिखा होता है शुद्ध नमक, शुद्ध घी, शुद्ध दूध, लेकिन क्या सचमुच ये प्योर होते हैं? होते हैं कि नहीं होते हैं? अरे ये हम आम आदमियों के लिए प्योर होते होंगे। हम आम आदमियों के लिए कोई चीज शुद्ध कब कहलाती है? जब उसमें किसी चीज की मिलावट ना की गई हो। लेकिन जो भाई वैज्ञानिक हैं, जो साइंटिस्ट लोग हैं, उनके लिए प्योर चीजों का मतलब कुछ और ही होता है। साइंटिस्ट के लिए प्योर का मतलब होता है भाई प्योर वो उन्हें ही कहते हैं जो केवल एक ही सबस्टेंस के पार्टिकल से बना हो। जैसे दूध ही हो गया, अब दूध किन किन चीजों से मिलकर बनता है? वाटर होता है, फैट होता है, प्रोटीन होता है, अलग-अलग चीजें इसमें मिली हुई है। ये शुद्ध नहीं है, ये क्या है? ये मिलावटी चीज है, ठीक है। ऐसे ही सोडा वाटर ले ले, सोडा वाटर, सोडा वाटर जो कोल्ड ड्रिंक हम पीते हैं मेरे भाई, कोको कोला, उसमें सॉल्ट मिलाया रहता है, शुगर मिलाया गया रहता है, अलग-अलग गैसेस मिलाई गई रहती हैं, तो ये भी प्योर नहीं है, ठीक है, समझ रहे हो ना। अब प्योर क्या है? साइंटिस्ट किसे प्योर मानते हैं? साइंटिस्ट उन चीजों को प्योर मानते हैं जो केवल एक ही सबस्टेंस के पार्टिकल से बना हो, जैसे शुगर। भाई शुगर में शुगर के अलावा किसी और चीज का पार्टिकल नहीं मिलेगा।
सॉल्ट ले लो, नमक, नमक में केवल सॉल्ट के पार्टिकल होते हैं, किसी और चीज का पार्टिकल नहीं होता है। तो भाई हम आम आदमी के लिए प्योर का मतलब कुछ और होता है, वैज्ञानिकों के लिए प्योर का मतलब कुछ और होता है। तो चलो पता ही लगा लेते हैं कि क्या हमारे अगल-बगल की चीजें सचमुच शुद्ध हैं या मिलावटी हैं। Let's get started, but before that अगर आप पहली बार चैनल पर आए हो तो भाई सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब के साथ-साथ जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया है वो घंटे को जरूर दबाएँ ताकि हमारी वीडियोस आपको लगातार हर बार मिलती रहे। Let's get started. हाय, तो क्या हाल चाल। By the way chapter start करने से पहले मैं आपको बता दूँ, ये चैप्टर नंबर 2 is matter around us pure ना आपके लिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टर्म 1 के एग्जाम में ये चैप्टर सीबीएसई ने रखा है। ठीक है, तो ध्यान से पढ़ना और हमें स्टार्ट करना है इस चैप्टर को टॉपिक नंबर 2.1 व्हाट इज मिक्सचर से, यानी मिक्सचर क्या है। अभी हमने कुछ देर पहले पढ़ा कि pure substances यानी शुद्ध चीजें हम किसे कहते हैं। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे भाई मिक्सचर किसे कहते हैं, यानी मिलावट क्या है। आपने वो जागो ग्राहक जागो वाला एडवर्टीजमेंट तो देखा होगा ना, ये है लाला धनी राम जी, मिलावट करते बड़े राम जी। अरे हाँ, मिक्सचर का मतलब क्या होता है? मिक्सचर का मतलब होता है मिलावट, मिलावट। ठीक है, अच्छा अगर इसे हम science के भाषा में जानें तो मिक्सचर किसे कहते हैं हम? Mixtures are constituted by more than one kind of pure form of matter. यहां पर बड़ी ही साधारण सी भाषा में कहा गया है कि अगर मोर देन वन यानी एक से ज्यादा प्योर चीजें आपस में मिल जाएं तो हम इसे कहते हैं कि भाई मिक्सचर हो गया। चलो एग्जाम्पल देता हूं, तुम अच्छे से समझ पाओगे। अगर हमारे हवा, अगर हमारे एयर की बात कर ले हम, तो हमारे एयर में अलग-अलग तरीके की गैसेज हैं, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, तो ये क्या हो गया? मिक्सचर हो गया मेरे भाई। अच्छा, समुद्र के पानी की बात कर लें, सी वाटर की बात कर लें। अब सी वाटर में आपको पता है समुद्र के पानी में नमक मिला हुआ होता है, तो क्या है? पानी में नमक मिला है, ये भी मिक्सचर है। अच्छा, हमारा जो लेमोनेड हो गया, जो हम नींबू का रस बनाते हैं, नींबू के रस में हम चीनी मिलाते हैं, पानी मिलाते हैं, क्या हो गया? मिक्सचर हो गया ना। तो मिक्सचर मतलब समझ रहे हो ना, मिलावट। किसी भी दो शुद्ध चीजों को अगर हम मिला दें तो हम उसे कहते हैं मिक्सचर। ठीक है, अच्छा प्योर फॉर्म ऑफ matter को हम एक और नाम देते हैं, सबस्टेंस कहते हैं हम। इस चैप्टर में हम प्योर फॉर्म ऑफ matter को सबस्टेंस कहेंगे। ठीक है, अगर तुमसे कोई पूछे कि व्हाट इज सबस्टेंस, क्या कहोगे? कहोगे कि भैया pure form of matter is known as substance. ठीक है, यहां पर सबस्टेंस के बारे में कुछ बताया गया है कि a substance can not be separated into other kind of matter by any physical process. कह रहा है कि भाई जो प्योर सबस्टेंस होता है, जो शुद्ध चीज होती है ना, वो हम कभी भी किसी भी फिजिकल प्रोसेस की मदद से उसे हम अलग नहीं कर सकते। प्योर फॉर्म ऑफ matter का एग्जांपल लेते हैं, जैसे शुगर हो गया हमारा, शुगर हो गया, ठीक है। अच्छा, क्या तुम शुगर को तोड़कर, फोड़कर, हथौड़े से मारकर, क्या, क्या तुम शुगर को अलग कर सकते हो क्या? अरे नहीं यार, अलग करके भी क्या कर लोगे, रहेगा तो वो शुगर ही ना। तो वही कह रहा है कि भाई जो प्योर फॉर्म ऑफ matter होता है ना, हम उसे किसी भी फिजिकल प्रोसेस से, फिजिकल प्रोसेस मतलब हाथों से तोड़कर, हथौड़े से मारकर, पटक कर, किसी भी तरीके से हम उसे अलग नहीं कर सकते हैं। लेकिन वहीं पर दूसरी चीज इसने कहा है कि जब हम सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड का मतलब तो पता है ना, सोडियम क्लोराइड मतलब NaCl होता है, यानी जो कॉमन सॉल्ट होता है, जो हमारे यहाँ खाने वाला नमक आता है ना, उसी को हम NaCl कहते हैं। तो कह रहा है कि भैया चलो एक जगह तो मैंने मान लिया कि जो प्योर फॉर्म ऑफ matter है हम उसको किसी भी फिजिकल प्रोसेस से अलग नहीं कर सकते हैं, लेकिन दूसरी तरफ भैया आप देखो तो जो कॉमन सॉल्ट होता है, जब हम इसे पानी में मिला देते हैं, जब एक कॉमन सॉल्ट यानी, अ, हमने सॉल्ट ले लिया और हमने वाटर ले लिया, ठीक है, सॉल्ट ले लिया, वाटर ले लिया, हमने अच्छे से मिला दिया इसे, अच्छे से एकदम पानी को और नमक को मिला दिया, ठीक है। अब इसके बावजूद sodium chloride can be separated from water by the process of evaporation. देखो होता क्या है कि जब हमारा सॉल्ट वाटर, ये सॉल्ट और वाटर आपस में मिल जाता है ना, अगर हम इसे गर्म करना स्टार्ट कर दें, हम इस सॉल्ट वाटर को गर्म करना स्टार्ट कर देना, तो होगा क्या, जो सारा वाटर है वो वेपर बन के उड़ जाएगा और नीचे क्या बचेगा, केवल सॉल्ट बचेगा, ठीक है। तो अभी, अभी तो जस्ट हमने कुछ देर पहले पढ़ा कि प्योर सब्सटेंस को हम अलग नहीं कर सकते, हमने यहां पर कैसे अलग कर दिया भाई? सॉल्ट वाटर तो प्योर सब्सटेंस है ही नहीं, सॉल्ट वाटर तो मिक्सचर हो गया ना, वाटर प्लस सॉल्ट का मिक्सचर हो गया हमारा सॉल्ट वाटर, ठीक है। अब हमने बस वाटर को अलग कर दिया सॉल्ट से, हमने यहां पर प्योर सब्सटेंस को कहां अलग किया? सोडियम क्लोराइड तो खुद में एक प्योर है, खुद सोडियम क्लोराइड यानी कॉमन सॉल्ट यानी नमक, ये खुद एक शुद्ध चीज है, ठीक है। और नमक को तुम किसी भी फिजिकल प्रोसेस से अलग नहीं कर सकते हो, ठीक है। अब देखो नमक का मतलब क्या होता है, नमक का मतलब होता है NaCl। अब तुम किसी भी फिजिकल प्रोसेस से Na और Cl को अलग नहीं कर सकते हो। ऐसा तो है नहीं ना कि तुमने Na का मतलब क्या होता है, Na का मतलब होता है सोडियम, ठीक है, सोडियम। Cl का मतलब क्या होता है, Cl का मतलब होता है क्लोराइड, ठीक है। तुम किसी भी फिजिकल प्रोसेस से, यानी तुम नमक को हथौड़े से मारकर, पटक कर या कहीं पर दीवार पर रखकर, तुम किसी भी तरीके से Na और Cl को अलग नहीं कर सकते हो, ठीक है। और इसी तरीके से अगर हम चीनी की बात करें, शुगर की बात करें, तो शुगर भी एक प्योर फॉर्म ऑफ matter है, एक शुद्ध चीज है। कैसे? Because it contains only one kind of pure matter and its composition is the same throughout. अब भाई चीनी की बात कर लें, अब तुम जब चीनी को पानी में मिला देते हो तो भाई तुम ऊपर का पानी पियो तब भी मीठा लगेगा, नीचे का पानी पियो तब भी मीठा लगेगा। क्यों? क्योंकि भाई जो हमारा शुगर है, जो हमारा चीनी है, वो एक प्योर matter है, वो एक शुद्ध चीज है। ठीक है, तो हमने अभी तक क्या पढ़ा? अभी हमने प्योर सब्सटेंस पढ़ लिया और हमने प्योर सब्सटेंस के बारे में दो चीजें पढ़ी। हमने पढ़ा कि भाई जो प्योर सब्सटेंस होता है वो किसी भी फिजिकल प्रोसेस से अलग नहीं किया जा सकता। ठीक है, समझ में आया? चलो अब मिक्सचर की बात करते हैं, जो हमारा सॉफ्ट ड्रिंक होता है। सॉफ्ट ड्रिंक यानी कोका कोला हो गया, थम्स अप हो गया, वैसे ये हमारे सेहत के लिए काफी हानिकारक होता है। ठीक है, तो कहा जा रहा है कि भाई जो सॉफ्ट ड्रिंक होता है और जो मिट्टी होती है हमारी, जो हमारे खेतों में मिट्टी होती है, ये प्योर नहीं होते हैं। These are not single substances, ये प्योर नहीं होते हैं। अब तुम सॉफ्ट ड्रिंक की ही बात कर लो, कोल्ड ड्रिंक की बात कर लो, कोल्ड ड्रिंक में चीनी मिला हुआ होता है, पानी मिला हुआ होता है और भी अलग-अलग चीजें, सोडा मिला हुआ होता है, केमिकल मिला हुआ होता है। तो सॉफ्ट ड्रिंक हमारा प्योर नहीं है, बल्कि क्या है, मिक्सचर है। ठीक है, वैसे ही मिट्टी की बात कर लें तो भाई मिट्टी में क्ले होता है, क्ले के साथ साथ वाटर भी होता है, वाटर के साथ साथ हमारा डेड प्लांट्स भी होते हैं, इंसेक्ट्स भी होते हैं। तो मिट्टी भी प्योर नहीं होती है, मिट्टी भी अलग-अलग चीजों से मिलकर बनी होती है। ठीक है, तो अब तक हमने क्या जाना, हमने अब तक जाना कि whatever the source of a substance may be, कह रहा है कि किसी भी प्योर सब्सटेंस की अगर हम बात करें तो वो चाहे जहां से लिया गया हो, it will always have the same characteristic property. कह रहा है कि भाई कोई भी प्योर सब्सटेंस है, मान लो हम शुगर को ही ले लें, अब शुगर को तुम चाहे दुकान से ले लो या तुम गन्ने की खेत से खुद ही बना लो शुगर को, शुगर तो शुगर रहेगा ना, वो हमेशा मीठा ही लगेगा, उसकी प्रॉपर्टी हमेशा सेम रहेगी। इसलिए हम कह सकते हैं कि जो मिक्सचर होता है ना, mixture contains more than one substance. अब हम ऐसा कह सकते हैं ना, मतलब अगर हम प्योर सब्सटेंस की बात करें तो प्योर सब्सटेंस हमेशा एक ही प्रॉपर्टी दिखाता है, लेकिन मिट्टी की बात करें, मिट्टी की अलग-अलग प्रॉपर्टीज होती हैं। सॉफ्ट ड्रिंक की बात करें यानी कोका कोला, कोका कोला की भी अलग-अलग प्रॉपर्टीज होती है। को-, कोका कोला कभी मीठा लगता है, कभी खट्टा लगता है, है कि नहीं? तो इसलिए हम ऐसा कह सकते हैं कि भाई जो मिक्सचर है वो एक से ज्यादा शुद्ध चीजों की मिलावट होती है।
हाय, हमारे सोसाइटी में ना कोडिंग को लेकर बहुत ज्यादा स्टीरियोटाइप्स है। लोग कहते हैं कि कोडिंग बच्चों का खेल नहीं है, कोडिंग बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है और इसे स्कूल जाने वाले बच्चे तो बिल्कुल नहीं सीख सकते क्योंकि उन्हें अपना भी पढ़ना होता है। अरे अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Gekks for Geeks एक ऑनलाइन एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है जो आपको कोडिंग सिखाएगी और वो बिल्कुल फ्री। हाँ, सही सुना आपने, first step for data structure and algorithm का लाइव कोर्स आपको बिल्कुल फ्री में मिल सकता है। इसके लिए आपको करना क्या है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करने का लिंक दे दिया है, फ्री है ये बिल्कुल। लिंक पर क्लिक करो, अपने आप को रजिस्टर्ड करो, फेसबुक, गूगल, अपना जो भी डिटेल मांगता है अपना फिलअप करो, स्कूल नेम, अपना नाम, ठीक है, आपने जो भी क्वालिफिकेशन की हो सब कुछ फिलअप करो। फिल करने के बाद अपने आप को रजिस्टर करो इस Scholarship Test के लिए जो कि होने वाला है सेवेंथ ऑफ अगस्त 4 बजे शाम से लेकर 6 बजे के बीच में। और टॉप 20 बच्चे जो इस Scholarship Test में टॉप 20 बच्चे होंगे उनको ये लाइव कोर्स बिल्कुल फ्री मिल सकता है और बहुत सारे गुडीज भी मिलेंगे। तो क्या आप उन 20 में से हो? Please join the link given in the description box and prepare yourself for scholarship test. Coding के लिए हो जाइए तैयार।
सो आई होप आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया होगा। नाउ इज द टाइम कि अब हम समझ लें कि भाई टाइप्स ऑफ मिक्सचर कितने होते हैं, मतलब मिलावट कितने प्रकार से की जा सकती है। ठीक है, let's go.
Hi, welcome to live activity. इस एक्टिविटी से हम सीखेंगे कि भाई मिक्सचर्स कितने तरीके के होते हैं, यानी हम कितने तरीके की मिलावट कर सकते हैं। इसके लिए मैंने 4 ग्लासेस लिया है और इन चारों ग्लासेस में हमने 50 ml वाटर ऑलरेडी फिल कर रखा है। ये देखो 50 ml वाटर ऑलरेडी फिल कर रखा है और इसमें हम मिक्स करेंगे चार अलग-अलग चीजें। वी हैव इंक, सबसे पहले हमारे पास इंक है, इसे हम इस वाटर में डाल के मिक्स करेंगे। ये मेरे पास ऑयल है, ठीक है, ये ऑयल है और इस ऑयल को भी हम डालकर मिक्स करेंगे एक ग्लास में। मेरे पास सैंड है यानी बालू, इसको भी हम एक ग्लास में मिक्स करेंगे। और हमारे पास शुगर है यानी चीनी, इसको भी हम एक चौथी ग्लास में मिक्स करेंगे। इन चारों चीजों को अलग-अलग मिक्स करके हम देखेंगे कि भाई कितने तरीके के मिक्सचर्स बनते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं ऐड करूंगा इसमें ऑयल, ठीक है, मैं पहले वाले में मैं ऑयल डाल रहा हूं, ये देखो ऑयल मैंने करी, ठीक है, ठीक है, ओके। सेकंड वाले में मैं इंक पुट करूंगा, इंक 1 2 3 4 5 6 7। अब इसको पूरी तरीके से मिक्स करने वाला हूं मैं तुम्हारे सामने, ताकि ये आराम से घुल जाए। मिक्स हो गया, ठीक है। Now in third one we will put sandstone, बालू। ये देखो मैंने इसको डाला, इसको भी मैंने मिक्स कर दिया, डाला मैंने और मस्त से मिक्स कर दिया मैंने। ओके चलो, और जो आखिरी वाला यानी फोर्थ वाला है इसमें हमें शुगर पुट करना है। ये मैंने शुगर पुट करके इसको स्टीयर कर दिया, मिक्स कर दिया।
ओके, सो अभी हमारे पास चार अलग-अलग तरीके के मिक्सचर्स हैं। मैं कैमरामैन से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि प्लीज इन मिक्सचर्स को फोकस करें। अब एक एक करके इन मिक्सचर्स को ऑब्जर्व करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मेरे पास है इंक solution. आप इस solution में देख पा रहे हो इंक परफेक्टली डिसॉल्व हो गया है, ठीक है। आप पहले ऑब्जर्व करते जाओ, इसमें परफेक्टली डिसॉल्व हो गया है। नाउ वी हैव सेकेंड, इसमें हमने वाटर प्लस ऑयल मिलाया है, लेकिन इसमें आप देख पा रहे हो ऑयल जो है वो ऊपर इकट्ठा हो गया है और वाटर नीचे इकट्ठा हुआ है। परफेक्टली बाउंड्री दिख रही है, आप देख रहे हो boundary is visible in this solution. इसमें हमने ऑयल और वाटर मिक्स किया है और इसमें बाउंड्री शो कर रहा है, ऊपर ऑयल है नीचे वाटर है। थर्ड देखते हैं, this is sugar solution. Sugar solution में हमें बाउंड्री नहीं दिख रही है, हमें कुछ नहीं दिख रहा, ये हमें एक यूनिफॉर्म solution दिख रहा है। बाउंड्री दिख रही है कोई नहीं दिख रही है भाई। अच्छा, we have fourth one, this is sand solution. हमने इसमें वाटर में सैंड मिलाया हुआ है। आप क्लियरली देख पा रहे हो कि जो सैंड है ये इस ग्लास के नीचे वाले हिस्से में जाकर बैठ गया है और वाटर कहाँ है, ये ऊपर है। तो यहां पर आपने दो अलग-अलग कैटेगरीज के मिक्सचर्स देखे, एक तो ये वाले जिनकी बाउंड्री दिख रही है, एक ये वाले जिनकी बाउंड्री बिल्कुल नहीं दिख रही है। ये है यूनिफॉर्म कंपोजिशन वाले, मतलब ये पूरी तरीके से घुल गए हैं, और दूसरे क्या है, नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन वाले, इनकी बाउंड्री दिख रही है, ये वाटर से पूरी तरीके से मिक्स नहीं हुए हैं, ठीक है। तो ये भाई हमारा हो गया first type of mixture which is called heterogeneous mixture. Heterogeneous mixtures में क्या होता है, boundaries between two particles are visible, ठीक है। Now second one is what, ये है हमारा होमोजीनियस मिक्सचर, इसमें boundary is not visible, boundary is visible between particles, boundary is not visible into particles. ये homogeneous, that is heterogeneous. So I hope you got it by this activity. Let's move forward.
So, अब तक हमने भाई कुछ चीजों के बारे में पढ़ लिया है, जैसे pure substances किसे कहते हैं, शुद्ध चीजें क्या होती हैं। हमने मिक्सचर्स के बारे में भी पढ़ा कि भाई मिलावट किसे कहते हैं। हमने two types of mixture, homogeneous और हेट्रोजीनियस, इनके बारे में भी पढ़ लिया है। अब हमें इस चैप्टर में कुछ और टॉपिक्स को पढ़ना है, जैसे सॉल्यूशंस किसे कहते हैं, suspension किसे कहते हैं, कोलाइडल solution किस चिड़िया का नाम है। हम इन तीनों टॉपिक्स को आगे इसी पार्ट में पढ़ेंगे। चलो, सो लेट्स प्रोसीड। आगे बढ़ने से पहले यहां पर कुछ क्वेश्चन है हमारे सामने। जो कुछ भी अब तक हमने पढ़ा है ना, वहां से हमारे लिए दो क्वेश्चन है। सबसे पहला क्वेश्चन है कि भाई सबस्टेंस किसे कहते हैं। मैंने आपको बताया है कि pure thing is known as substance, pure form of matter is known as
सबस्टेंस। बड़ा ही आसान है। दूसरे क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि होमोजेनियस और हेट्रोजीनियस मिक्सचर में अंतर बता दो, तो आप अपने से कर लोगे यार इसे। अब ये भी मैं बताऊं तो क्या स्टूडेंट बनेगा रे तू, अपने से कर लेना, बाकी लास्ट में तो मैं बता ही दूंगा तुम्हें, ठीक है, चैप्टर एंड होने पर। ओ हो हो, वाह वाह वाह, क्या टॉपिक आया है। Topic number 2.2, what is a solution. Solution क्या है यार, किस चिड़िया का नाम है solution? जानते हैं पहली लाइन में solution का डेफिनेशन दिया है कि भाई जो solution होता है ना वो एक होमोजेनियस मिक्सचर है दो या दो से अधिक चीजों का। कह क्या रहा है? कह रहा है कि भाई होमोजेनियस का मतलब क्या होता है? होमोजेनियस मिक्सचर मतलब दो चीजें ऐसे मिलाई जाए कि पता ही ना चले कि मिलावट की गई है। फॉर एग्जाम्पल, अगर तुम शुगर को, अगर तुम शुगर को वाटर में मिक्स करते हो तो तुम्हें देखकर पता चलता है क्या इसमें चीनी मिलाया गया है? अरे नहीं पता चलता है यार, जब तक तुम इसे टेस्ट नहीं करोगे तब तक तुम बता ही नहीं सकते हो कि वाटर में शुगर मिलाया गया है। सही बोल रहा हूं कि नहीं बोल रहा हूं? बिल्कुल। तो ऐसे मिक्सचर को हम होमोजेनियस मिक्सचर कहते हैं। तो कह रहा है कि भाई solution तभी बनता है जब दो या दो से अधिक चीजों को ऐसे मिलाया जाए कि पता ही ना चले। अब देखो तुम अपनी डे टू डे लाइफ में बहुत सारे सॉल्यूशंस को जानते होगे, जैसे नींबू का रस हो गया। अब लेमोनेड जो होता है वो किससे किससे बनता है? लेमन के रस से। लेमन, अ, पहले, पहले तो नींबू चाहिए, उसके लिए पानी चाहिए, वाटर चाहिए, ठीक है, उसके बाद हमें शुगर चाहिए या सॉल्ट चाहिए। अब ये तीनों चीजें ऐसे मिलाई जाती हैं कि हमें पता ही नहीं चलता कि ये लेमोनेड है। क्या तुम नींबू के रस को देखकर पता लगा सकते हो कि ये नींबू का रस है? अरे नहीं पता लगा सकते भाई, तुम्हें उसके लिए तुम्हें टेस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे मिक्सचर को हम क्या कहते हैं? solution कहते हैं, ठीक है। सोडा वाटर भी एक एग्जाम्पल है solution का। सोडा वाटर में मिलाया जाता है लेकिन हमें देखकर पता नहीं चलता कि ये सोडा वाटर है। जब तक हम टेस्ट नहीं करेंगे तब तक हमें पता नहीं चलेगा, ठीक है। तो ये दोनों चीजें क्या हैं? ये सॉल्यूशंस के एग्जाम्पल हैं। सॉल्ट वाटर हो गया, ये भी क्या है? solution का एग्जाम्पल है। इंक, अगर हम वाटर में इंक को मिला दें यानी स्याही मिला दें तो ये भी एक तरीके का solution है। अच्छा, आज तक देखो, usually we think of a solution as a liquid that contains either a solid, liquid और a gas dissolved in it. आज तक अगर कोई हमें बोलता है कि भाई ये चीज solution है तो हमारे दिमाग में तुरंत आता है कि solution मतलब कोई लिक्विड है और लिक्विड के अंदर कुछ मिलाया गया है। हमारे दिमाग में आता है कि भाई जैसे लिक्विड के अंदर सॉलिड मिला दिया गया हो उसे solution कहते हैं। जैसे वाटर के अंदर हम शुगर मिला देते हैं ना, तो वो एक तरीके का solution हो जाता है। हम वाटर के अंदर डेटॉल जो कि एक तरीके का लिक्विड है वो भी मिला देते हैं, तब भी हम कहते हैं कि भाई हाँ ये एक तरीके का solution है। अगर हम लिक्विड के अंदर गैस मिला दें, जैसे पानी के अंदर ऑक्सीजन पहले से ही मौजूद होता है, तो हम उसे कह सकते हैं कि हाँ वो solution है। आज तक तो केवल solution का मतलब हम इतना ही जानते थे, लेकिन जानकर हैरानी होगी तुम्हें कि भाई solution केवल पानी में किसी चीज को मिलाने को नहीं कहते हैं, बल्कि अगर दो सॉलिड भी एक दूसरे से मिल जाएं तो वो solution बना लेते हैं, दो गैसेस भी अगर एक दूसरे से मिल जाएं तो वो solution बना लेते हैं। जैसे एग्जाम्पल देता हूं मैं तुम्हें, अब अगर स्टील की मैं बात करूं, स्टील, स्टील तो जानते ही होगे, तुम्हारे घर में स्टील के बर्तन आते हैं। अब जो स्टील होता है ना, ये आयरन और कार्बन को ऐसे मिलाया जाता है कि पता ही नहीं चलता। तो आयरन कार्बन क्या है, ये एक सॉलिड solution है, ठीक है। गैसियस solution जैसे हमारा एयर हो गया, हमारा जो खुला हवा है, भाई हवा में हमारे ऑक्सीजन भी है, नाइट्रोजन भी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है, लेकिन पता नहीं चलता, हमें लगता है कि भाई बस एयर ही एयर है। तो ये क्या है, ये एक तरीके का गैसियस solution है। तो solution मतलब केवल लिक्विड में किसी चीज को मिलाना नहीं कहते हैं, बल्कि हम सॉलिड सॉलिड का भी solution बना सकते हैं, गैस गैस का भी solution बना सकते हैं। मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिया, ठीक है। In a solution there is a homogeneity at the particle level. मैंने आपको अभी बताया कि भाई solution कोई चीज तभी बनती है जब solution में मिलाई गई जो दोनों चीजें होती हैं वो पता ही ना चले कि मिलाई गई हैं, मतलब उनके मिलावट में ना होमोजेनिटी हो, मतलब एक रूपता हो। होमोजेनिटी का मतलब क्या होता है कि एक जैसा दिखे, ठीक है। जैसे हम फॉर एग्जांपल यहाँ पर देखो एक एग्जांपल भी है, लेमोनेड जो होता है, जो नींबू का रस होता है। अब नींबू का रस जब हम बनाएंगे, एक ग्लास भर के मान लो हमने नींबू का रस बना दिया। अब नींबू के रस का तुम चाहे ऊपर वाला हिस्सा पी लो, चाहे तुम नीचे वाला हिस्सा पी लो, लगेगा तो नींबू का रस ही ना, तुम्हें लगेगा तो लेमोनेड ही ना। ऐसा थोड़ी है कि लेमोनेड केवल ऊपर से ही है, नीचे से पानी है, ऐसा तो होता नहीं है ना। तो solution है ये, मैंने यहाँ पर एग्जांपल दिया है। शुगर और वाटर हो गया, ये भी एक तरीके का solution है। हम अगर वाटर में शुगर को मिला देते हैं ना, तो तुम चाहे ऊपर का पानी पी लो चाहे नीचे का पी लो, तुम्हें मीठा ही लगेगा, ठीक है। तो वो भी क्या है, वो भी एक तरीके का solution है। ये हमें ये बताता है कि पार्टिकल्स ऑफ शुगर और salt are evenly distributed in the solution. तो भाई जो solution का डेफिनेशन है, इससे हमें एक बात तो पता चल गया कि कोई चीज solution तभी बनती है जब वाटर में, जैसे एग्जांपल ले लें, जैसे वाटर में शुगर और सॉल्ट होता है, वाटर में शुगर और सॉल्ट पूरी तरीके से घुल जाता है, एक एक पार्टिकल वाटर के साथ मिक्स्ड हो जाते हैं, तभी हम उस चीज को क्या कहते हैं, solution कहते हैं। ठीक है, मैंने अभी ऊपर एक वर्ड लिया था, यहां पर देखो एलॉय लिखा है। अब तुम्हें यह जानना बहुत जरूरी है कि एलॉय किसे कहते हैं। देखो एलॉय क्या होता है ना, एलॉय दो चीजों का मिक्सचर होता है, या तो मेटल और नॉन मेटल का मिक्सचर हो गया, या मेटल और मेटल का मिक्सचर हो गया, या दो नॉन मेटल्स का मिक्सचर हो गया, इनको हम एलॉय कहते हैं। ठीक है, जैसे कि एग्जांपल है एलॉय का ब्रास। ब्रास आपने नाम सुना होगा, ब्रास एक तरीके का क्या होता है, मेटल ही होता है। अब ये जो ब्रास होता है ना, ये दो मेटल से मिलकर बना होता है, थर्टी परसेंट जिंक और सेवेंटी परसेंट कॉपर से मिलकर बना होता है। तो ये जो मोर टू नो वाला ऑप्शन है ना, यहां पर आपको बताया गया है कि एलॉय क्या होता है। क्या होता है एलॉय, बस यहां से लेकर यहां तक इसकी डेफिनेशन है कि भाई जो एलॉय होता है वो दो मेटल्स का या दो नॉन मेटल्स का मिक्सचर होता है, और इन दोनों चीजों को हम किसी भी फिजिकल मेथड से अलग नहीं कर सकते हैं, कैन नॉट बी सेपरेटेड। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर आप ब्रास ले लेना, ब्रास में थर्टी परसेंट जिंक होता है और सेवेंटी परसेंट क्या होता है, कॉपर होता है। गॉट इट, समझ में आया इतना? चलो आगे बढ़ते हैं। अब तक तो solution के बारे में हमने पढ़ा, solution का एग्जाम्पल हमने लिया। अब एक्चुअल में समझो कि solution क्या है। देखो, a solution has a solvent and a solute as its component. कोई चीज solution तब बनती है जब उसमें क्या हो, जब उसमें दो चीजें हो। क्या क्या? सबसे पहला सल्यूट हो और दूसरा सॉल्वेंट हो। अब ये सल्यूट और सॉल्वेंट क्या है? देखो, the component of the solution that dissolves the other component in it is called the solvent. Solvent हमेशा लार्जन क्वांटिटी में प्रेजेंट होता है। जैसे हम वाटर में शुगर मिलाते हैं, हम वाटर में, ये मान लो वाटर है, हम वाटर में क्या मिलाते हैं, हम वाटर में शुगर मिलाते हैं, ठीक है। तो इसमें सॉल्वेंट क्या हुआ, ये वाटर सॉल्वेंट हुआ। क्यों? क्योंकि वाटर ही तो सबसे ज्यादा मात्रा में यहां पर प्रेजेंट है, ठीक है। यही तो बताया गया है ना कि एक ऐसा कंपोनेंट जिसके अंदर किसी दूसरी चीज को डिसॉल्व किया जाए, यहां पर वाटर के अंदर हम शुगर को डिसॉल्व कर रहे हैं, तो ये वाटर हमारा क्या कहलाएगा, सॉल्वेंट कहलाएगा। क्या कहलाएगा? सॉल्वेंट कहलाएगा। और एक ऐसा कंपोनेंट जो डिसॉल्व किया जाता है, यहां पर शुगर को डिसॉल्व किया जा रहा है, किसको डिसॉल्व किया जा रहा है? शुगर को, इसलिए शुगर क्या कहलाएगा? सॉल्यूट कहलाएगा। हमारा क्या कहलाएगा? सॉल्यूट कहलाएगा। तो भाई solution दो चीजों से मिलकर बनता है, एक सॉल्वेंट और दूसरा सॉल्यूट। जब सॉल्वेंट को सॉल्यूट के अंदर मिला दिया जाता है तो हो गया हमारा solution. क्या हो गया हमारा? solution हो गया। ठीक है, एक बात याद रखना कि जो सॉल्वेंट होता है वो हमेशा लार्जर क्वांटिटी में प्रेजेंट होता है और जो सॉल्यूट होता है वो हमेशा लेस क्वांटिटी में होता है। ठीक है, I think you got it. Now we will see the examples of solution one by one.
तो solution तो आपने पढ़ लिया कि solution कहते किसे हैं। अच्छा, अब एग्जाम्पल से ना थोड़े और अच्छे से समझ लेते हैं। मैं तुम्हें एक दो नहीं बल्कि चार चार एग्जाम्पल दूंगा ताकि तुम्हें solution बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। चलो, number one, sugar in water. ये एक solution का एग्जाम्पल है। जी हाँ, हम चीनी को पानी में मिलाते हैं। This is the example of solution. इस केस में ये कौन सा solution है? ये एक सॉलिड इन लिक्विड का solution है, यानी शुगर एक सॉलिड है और ये हम वाटर में मिला रहे हैं जो कि एक लिक्विड है, इसलिए ये सॉलिड इन लिक्विड का solution है। इस केस में जो हमारा शुगर है वो सल्यूट का काम कर रहा है। सल्यूट किसे कहते हैं? जो चीज मिलाई जाए दैट इज सल्यूट। हम वाटर में शुगर मिला रहे हैं तो शुगर हमारा सल्यूट का काम करेगा और वाटर हमारा सॉल्वेंट का काम करेगा। It's so easy. Number two, iodine in alcohol. हम आयोडीन को अल्कोहल में मिलाते हैं ताकि हम एंटीसेप्टिक बना पाएं। एंटीसेप्टिक क्या होता है? एंटीसेप्टिक एक दवा होती है। हम अगर कहीं जल जाते हैं, कहीं कट जाते हैं तो हम एंटीसेप्टिक लगाते हैं। तो हम जब आयोडीन को अल्कोहल में मिलाते हैं तो ये भी एक solution का एग्जाम्पल है। हम इसे टिंचर ऑफ आयोडीन कहते हैं। टिंचर ऑफ आयोडीन यानी एंटीसेप्टिक होता है ये। इस केस में आयोडीन और अल्कोहल का जो solution है ये सॉलिड इन लिक्विड का solution है। ऑब्वियसली आयोडीन सॉलिड है, अल्कोहल लिक्विड है, सॉलिड इन लिक्विड का solution है। और इस केस में भी आयोडीन हमारा सल्यूट है और अल्कोहल हमारा सॉल्वेंट है। समझ में आया? नंबर थ्री, एरेटेड ड्रिंक्स यानी सोडा वाटर हो गया, हमारे जो कोल्ड ड्रिंक्स होते हैं, इनमें क्या होता है, ये भी एक solution होते हैं। ये किस चीज के solution होते हैं? गैसेस इन लिक्विड के solution होते हैं। जो हमारा सोडा वाटर होता है ना, सोडा वाटर में गैस मिला हुआ होता है, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर के मिक्सचर को हम सोडा वाटर कहते हैं और सोडा वाटर एक solution है। इस केस में सोडा हमारा क्या है? सोडा वाटर में जो कार्बन डाइऑक्साइड है, जो गैस है, ये सल्यूट का काम करेगी और जो वाटर है वो सॉल्वेंट का काम करेगा। ऑब्वियसली गैस को लिक्विड में मिलाया गया है तो गैस हमारा सल्यूट और जो लिक्विड यानी वाटर है वो हमारा सॉल्वेंट हो जाएगा। समझ में आया? थर्ड एग्जांपल समझ में आया? Now let's move to fourth example. चौथा एग्जांपल एयर। एयर हवा, जो हमारे अगल बगल हवा है वो भी एक तरीके का solution है। किस चीज का solution है भैया? हमारे एयर में अलग अलग तरीके के गैसेस प्रेजेंट होते हैं।
कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, अलग-अलग गैसेस हमारे एयर में पाए जाते हैं, इसलिए एयर भी हमारा एक solution का एग्जाम्पल है। ये किस तरीके का solution है? ये गैस इन गैस का solution है। गैस इन गैस मतलब हमारा जो अलग-अलग गैसेस हैं ये एक दूसरे में मिली हुई हैं। हमारा जो एयर है इसमें 21% ऑक्सीजन, 78% नाइट्रोजन, बाकी 1% में अदर गैसेस, जो बाकी और भी गैसेस हैं, हीलियम हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, ये हैं। तो ये भी हमारा एक solution का एग्जाम्पल है। तो these all are the examples of solution. I hope आपको समझ में आ गया होगा। Let's move to properties of solution.
Now we have already seen the examples of solution. हमने solution के एग्जाम्पल तो देख लिए हैं, अब हम देखेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ solution, यानी भाई solution की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, एक solution कैसा होता है। ठीक है, number 1, a solution is a homogeneous mixture. सबसे पहली बात आप ये जान लो कि भाई कोई भी solution हो वो एक होमोजीनियस मिक्सचर होता है, यानी उनके मिलावट में एक रूपता होती है। यहां पर मैंने एक एग्जाम्पल दिया है कॉफी का। ये जो कप में आप देख रहे हो ये एक कॉफी है। आप इस पूरे कॉफी को देखकर बताओ, ये पूरी कॉफी एक जैसी ही दिख रही है ना, कोई भी पार्टिकल्स ऐसे नहीं है जो ऊपर फ्लोट कर रहे हैं। ऐसा दिख रहा है क्या? कुछ नहीं दिख रहा है, मतलब ये परफेक्टली डिसॉल्व हो जाते हैं, इसलिए ये solution है। और solution हमेशा एक होमोजीनियस मिक्सचर होता है, मतलब परफेक्टली डिसॉल्व हो जाता है। गॉट इट? नंबर 2 पर चलते हैं। The particles of solution are smaller than 1 nanometer in diameter. हमने देखा कि भाई जो solution के पार्टिकल्स होते हैं वो होमोजीनियस होते हैं, यानी परफेक्टली डिसॉल्व हो जाते हैं। कैसे परफेक्टली डिसॉल्व हो जाते हैं? क्योंकि जो solution के पार्टिकल्स होते हैं ना बहुत ज्यादा छोटे होते हैं, लगभग 1 नैनोमीटर होते हैं, बहुत ज्यादा छोटे, इतने छोटे होते हैं कि हम इन्हें खुली आंखों से, नेकेड आई से नहीं देख सकते हैं। माइक्रोस्कोप लगाकर देखें तो शायद दिख जाएगा। Number 3, third property of solution है कि भाई इतनी ज्यादा छोटी साइज होती है, जो solution के पार्टिकल्स होते हैं इनकी साइज इतनी ज्यादा छोटी होती है कि they do not scatter a beam of light passing through the solution. अब देखो लाइट, जैसे यहां पर दो तरीके के लिक्विड दिए गए हैं, ये है solution और ये है कोलाइड। कोलाइड में क्या होता है कि छोटे-छोटे पार्टिकल्स हमें दिखते रहते हैं, जैसे हमारा सैंड एंड वाटर हो गया। सैंड एंड वाटर में आपने देखा होगा सैंड के पार्टिकल्स दिखते रहते हैं, दिखते हैं कि नहीं दिखते हैं? बिल्कुल दिखते हैं। तो भाई ऐसे मिक्सचर्स में ना लाइट पास हो जाती है, लेकिन solution में देखो क्या होता है, solution में कोई भी पार्टिकल विजिबल नहीं होता क्योंकि वो बहुत ज्यादा छोटे होते हैं।
इसलिए जो solution होता है they do not scatter a beam of light passing through the solution. Solution के पार्टिकल इतने ज्यादा छोटे होते हैं कि वो दिखते नहीं है। दिखते नहीं है तो भाई हमें लाइट पास करती हुई भी यहां पर नहीं दिखाई दे रही है। यहां पर दिख रहा है क्या लाइट पास कर रही है? नहीं दिख रहा है। क्यों? क्योंकि solution के पार्टिकल जो होते हैं वो काफी छोटे होते हैं। So the path of light is not visible in a solution. This is the third property of solution. I hope आपको थर्ड प्रॉपर्टी भी समझ में आ गया होगा। नाउ फोर्थ वन की the solute particles cannot be separated from the mixture by the process of filtration. कह रहा है कि भैया एक बार हमने solution में सल्यूट को मिला दिया और solution पूरी तरीके से बन गया। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल कॉफी ले लेते हैं। क्या तुम कॉफी को बनाने के बाद जब तुम्हारी पूरी कॉफी बन जाती है, क्या तुम कॉफी और दूध को अलग कर सकते हो? नहीं कर सकते मेरे भाई। The solute particle can not be separated from mixture by the process of filtration. The solute particles also do not settle down when left undisturbed. एक तो बात हमने देख ली कि भाई हमने solution के पार्टिकल्स को हम अलग नहीं कर सकते, मतलब, अ, हमने चीनी और, अ, वाटर को मिलाया है तो हम किसी भी प्रोसेस से चीनी को अलग नहीं कर सकते और वाटर को अलग नहीं कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही जो solution में सल्यूट मिलाया जाता है, अ, जैसे इसमें कॉफी और दूध में हमारा जो कॉफी है वो क्या है, वो सल्यूट है, ठीक है। अगर हम इस solution को अनडिस्टर्ब्ड रख दें, मतलब कुछ देर तक ना छुएं, तो ये भी पॉसिबल नहीं है कि कॉफी, जो हमारा कॉफी है वो नीचे बैठ जाए और दूध ऊपर आ जाए, ऐसा भी नहीं होता है, ठीक है। तो जो solution है उनमें हमने दो चीजें समझी कि जो solution के पार्टिकल्स होते हैं उनको हम अलग नहीं कर सकते। दूसरी चीज, solution के पार्टिकल्स ऐसा भी नहीं है कि अगर हम इस कॉफी को ना छुएं, अनडिस्टर्ब्ड रखें, तो कॉफी के पार्टिकल्स नीचे बैठ जाएं, ये भी नहीं होता है। जैसे सैंड में होता है, बालू में होता है, अगर तुम बालू को, अ, सैंड को तुम वाटर में मिक्स करोगे तो कुछ देर बाद वाटर ऊपर आ जाता है और सैंड नीचे बैठ जाता है, लेकिन solution में ऐसा नहीं होता है। गॉट इट? समझ में?
So let's move to the next topic. Topic number 2.2.1, concentration of a solution. Concentration of solution का मतलब क्या है भाई? कोई भी solution कितना ज्यादा कंसंट्रेटेड है, यानी कितना ज्यादा गाढ़ा है, इसको हम इस पर्टिकुलर टॉपिक में पढ़ने वाले हैं। चलो, अ, स्टार्ट करते हैं इन एक्टिविटी 2.2। हमने एक्टिविटी 2.2 करी नहीं है, फिर भी आप इन पिक्चर्स को देखकर पता लगा सकते हो कि यहां पर क्या है, डिफरेंट शेड्स ऑफ सॉल्यूशंस है। डिफरेंट शेड्स ऑफ solution का मतलब क्या है, यहां पर हमें solution के अलग-अलग कलर दिख रहे हैं। ये देखो, यहां पर हमें ये जो solution है ये थोड़ा हल्का दिख रहा है, यहां पर थोड़ा और गाढ़ा दिख रहा है, यहां पर बिल्कुल ज्यादा कंसंट्रेटेड है और ज्यादा गाढ़ा दिख रहा है, है कि नहीं है? सो वी अंडरस्टैंड दैट,
इस तीनों solution को देखकर हमें एक चीज तो पता चल गई है। क्या पता चली है कि भाई जो solution होता है ना, the relative proportion of the solute and solvent can be varied. मतलब किसी भी solution में, चाहे इस solution की बात करें, इस solution की बात करें या इस solution की बात करें, होता क्या है कि हम सल्यूट और सॉल्वेंट के अमाउंट को घटा और बढ़ा सकते हैं। पहले वाले में देखो जो सल्यूट है ना वो बहुत ही लेस क्वांटिटी में मिलाया गया है, दैट्स वाई ये जो solution है ये हमें काफी हल्का दिख रहा है। सेकेंड वाले में थोड़ा जो सल्यूट है वो और मिलाया गया है, मोर सल्यूट मिलाया गया है, इसलिए हमें थोड़ा ज्यादा दिख रहा है। यहां पर जो सल्यूट है ये बहुत ज्यादा मात्रा में मिला दिया गया है, एक्सेस अमाउंट में सल्यूट मिला दिया गया है, इसलिए ये डिसॉल्व नहीं हो पाया है। तो वही कह रहा है भाई कि जो solution होता है उसमें सल्यूट और सॉल्वेंट, मतलब जो मिलाया जाता है और जिसमें मिलाया जाता है, इन दोनों की जो अमाउंट होती है, क्वांटिटी होती है, हम ये घटा सकते हैं और बढ़ा सकते हैं। और घटाने और बढ़ाने पर ही depending upon the amount of solute, हम कितना सल्यूट किसी solution में डालते हैं, इस चीज से हमें तीन चीजें मिलती हैं, डाइल्यूटेड solution, कंसंट्रेटेड solution और सैचुरेटेड solution. मतलब क्या है? मतलब यह है कि भाई अगर हम सल्यूट बहुत कम डालते हैं तो हम इसको डाइल्यूटेड solution कहते हैं, अगर हम थोड़ा और सल्यूट डालते हैं तो इसको हम कॉन्सेंट्रेटेड solution कहते हैं, एंड आखिरी वाला है सैचुरेटेड solution. सैचुरेटेड solution हम उसे कहते हैं जिसमें जो सल्यूट होता है वो एक्सेस अमाउंट में प्रेजेंट होता है, मतलब बहुत ज्यादा मात्रा में, इतनी ज्यादा मात्रा में कि जो सल्यूट है वो डिसॉल्व ही नहीं हो पाता। ये देखो नीचे जो भी सल्यूट है वो नीचे आकर इकट्ठा हो गया है। अब इस solution के पास इतनी क्षमता नहीं है कि ये इस सल्यूट को डिसॉल्व कर पाए, घोल पाए। ठीक है, समझ में आया? जो डाइल्यूटेड और कंसंट्रेटेड, ये तो कॉम्परेटिव टर्म्स हैं, आप इसे जानते हो। ये है हमारा हल्का solution और ये है हमारा गाढ़ा solution. डाइल्यूटेड और कंसंट्रेटेड का नाम तो तुमने सुना ही होगा ना, ये दोनों कॉम्परेटिव टर्म्स हैं। कॉम्परेटिव टर्म्स का मतलब अगर हम सल्यूट कम डालेंगे तो ये हमारा डाइल्यूटेड solution कहलाएगा, सल्यूट ज्यादा डालेंगे तो ये हमारा कंसंट्रेटेड solution कहलाएगा। हमें बस पढ़ना है सैचुरेटेड solution क्या है, पढ़ेंगे, बिल्कुल पढ़ेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं और सैचुरेटेड solution देखते हैं एक बहुत ही जबरदस्त एक्टिविटी से। This is activity number 2.3। इस एक्टिविटी से भाई हम जानेंगे कि सैचुरेटेड solution किसे कहते हैं, क्या सैचुरेटेड solution किसे कहते हैं और अनसैचुरेटेड solution किसे कहते हैं वो हम इस एक्टिविटी से जानेंगे, ठीक है। सबसे पहला, अ, एक्टिविटी का जो स्टेप है, इस एक्टिविटी में हमें करना क्या है, इस एक्टिविटी में भाई हमें लेना है 50 एम एल ऑफ वाटर, और वो भी दो अलग-अलग बीकर्स में। हमने ये देखो 50 एम एल वाटर इस बीकर में ले लिया पहले वाले में, और दूसरे वाले में भी हमने 50 एम एल वाटर ले लिया। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद हमें इस वाटर का टेम्परेचर मेजर कर देना है। जैसे जो नॉर्मल वाटर होता है वो 20 डिग्री सेल्सियस होता है, नॉर्मल वाटर जो होता है, तो हमने यहाँ पर नॉर्मल वाटर लिया है दो अलग-अलग बीकर्स में, जिसका टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस है। स्टेप टू, स्टेप टू में हमें क्या करना है, हमने पहला स्टेप तो देख लिया कि हमें भाई 50-50 एम एल वाटर दो अलग-अलग बीकर्स में रख देना है। उसके बाद क्या करना है, हमें एक बीकर में सॉल्ट ऐड करना है, हमें एक बीकर में सॉल्ट ऐड करना है और दूसरे बीकर में शुगर ऐड करना है विथ कॉन्टिन्यूअस स्टेरिंग, मतलब, अ, लगातार इस शुगर और सॉल्ट को डालने के बाद इस वाटर में घुमाते रहो ताकि ये परफेक्टली डिसॉल्व हो जाए, ठीक है। जैसे देखो हमने शुगर डाला, शुगर डाला और मैंने यहाँ पर डिसॉल्व कर दिया, ठीक है। फिर से देखो मैंने शुगर डाला और डिसॉल्व कर दिया, ऐसे ही हमने सॉल्ट को डाला और डिसॉल्व कर दिया, ठीक है। तो तब तक तुम इस वाटर में शुगर और सॉल्ट ऐड करते रहो जब तक ये डिसॉल्व होता रहे। जब डिसॉल्व नहीं होगा तो ये शुगर नीचे जाकर बैठ जाएगा, ठीक है। तो तब तक तुम इसमें शुगर और सॉल्ट डालते रहो। Third step, when no more solute can be dissolve, जब शुगर और सॉल्ट इतनी मात्रा में प्रेजेंट हो जाएं कि जब नीचे आकर बैठने लगेंगे, जब एक्सेस अमाउंट में ये शुगर और सॉल्ट नीचे आ जाएं, तब तुम्हें क्या करना है, तब तुम्हें हीट करना है बीकर को, दोनों बीकर को गर्म करो, ठीक है, दोनों बीकर को गर्म करो और 5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ा दो, ठीक है। गर्म करने पर हमें पता है ना टेम्परेचर बढ़ता है, ठीक है। तो तुम इन दोनों बीकर्स को इतना गर्म करो कि 5 डिग्री सेल्सियस का जो टेम्परेचर है वो बढ़ जाए। जैसे पहले कितना था, पहले था 20 डिग्री सेल्सियस, अब हम इसका टेम्परेचर बढ़ा दिए हैं, अब ये हो जाएगा 25 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अब तुम क्या करो, फिर से सल्यूट डालना स्टार्ट करो। तुम क्या देखोगे, तुम देखोगे कि भाई जो सल्यूट है ना हमारा वो वापस से डिसॉल्व हो जा रहा है, ठीक है। हमारा जो पहले वाला था यहाँ पर हमने इतना सल्यूट इसमें डाल दिया था कि ये अब डिसॉल्व नहीं हो रहा था, ठीक है। हमने बोला था ना कि भाई इतना सल्यूट इसमें डालो कि जब ये नीचे आकर बैठने लगे उतना सल्यूट डालो, ठीक है। उसके बाद जब तुम बीकर को गर्म करोगे ना, तुम देखोगे कि तुम और शुगर और सॉल्ट इसमें डाल पा रहे हो। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसीलिए होता है कि भाई जो हमारा ये वाला solution था, जब शुगर और सॉल्ट नीचे आकर बैठने लगे, इसको हम सैचुरेटेड solution कहते हैं। सैचुरेटेड solution का मतलब भाई एक ऐसा solution जिसमें और ज्यादा सल्यूट ना मिलाया जा सके, वो इस वाटर से डिसॉल्व नहीं होंगे, ठीक है। और फिर हमने गर्म किया तो ये वापस जो solution जो सैचुरेटेड था वो अनसैचुरेटेड बन गया। अब हम इसमें और ज्यादा शुगर मिला सकते हैं और डिसॉल्व भी कर सकते हैं, हम इसमें और ज्यादा सॉल्ट मिला सकते हैं और डिसॉल्व भी कर सकते हैं। तो मतलब हमने क्या सीखा, हमने दो तीन चीजें सीखी कि भाई सैचुरेटेड solution क्या होता है, जब और ज्यादा सल्यूट वाटर में ना मिलाया जाए दैट इज सैचुरेटेड solution, ठीक है। अनसैचुरेटेड क्या होता है, मतलब जब इस वाटर के पास कैपेबिलिटी हो कि ये डिसॉल्व कर लेगा तब इसे हम अनसैचुरेटेड कहते हैं, ठीक है, अनसैचुरेटेड। तो हमने सैचुरेटेड अनसैचुरेटेड सीखा। हमने एक और चीज सीखी यार, हमने ये सीखा कि जैसे हमने टेम्परेचर बढ़ाया 5 डिग्री सेल्सियस से ना, तो जो हमारा पहले सैचुरेटेड solution था वो अनसैचुरेटेड में कन्वर्ट हो गया। मतलब टेम्परेचर बढ़ाने से सैचुरेटेड solution अनसैचुरेटेड बन जाता है। जो solution पहले शुगर और सॉल्ट को डिसॉल्व नहीं कर पा रहा था, अब वो आसानी से शुगर और सॉल्ट को डिसॉल्व कर पा रहा है, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये एक्टिविटी बहुत अच्छे समझ में आ गई होगी। इस एक्टिविटी को करने के बाद ना हमने जो कुछ भी सीखा है वहीं से आपके लिए कुछ क्वेश्चंस हैं। ये हूबहू NCERT की लाइन से और आपको एक एक लाइन में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है कि भाई is the amount of salt and sugar that can be dissolved in water at a given temperature the same. पूछ रहा है आपसे कि हमने 50 ml 50 ml दो जगह वाटर लिया था, बिल्कुल लिया था भैया। इस वाटर का टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस था, बिल्कुल था भैया, ठीक है। तो हमने जितना शुगर इस वाटर में मिलाया और जितना सॉल्ट इस वाटर में मिलाया, क्या हमने सेम अमाउंट में शुगर और सॉल्ट इस वाटर में मिलाया? अगर आप इसको प्रैक्टिकली करोगे ना तो तुम्हें पता चलेगा कि भाई हम 50 ml वाटर में केवल मैक्सिमम 90 ग्राम शुगर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद शुगर जो है ना वो नीचे इकट्ठा होने लगेगा, ये solution हमारा सैचुरेटेड बन जाएगा, ठीक है। ऐसा ही सॉल्ट का भी है, सॉल्ट 50 ml के वाटर में सॉल्ट केवल 17 ग्राम मिलाया जा सकता है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद सॉल्ट इस वाटर में मिक्स नहीं होगा, नीचे यहां पर इकट्ठा होने लगेगा। देख रहे हो यहां पर ये क्यों है ऐसा, क्योंकि इनकी अलग-अलग सॉल्युबिलिटी है, शुगर की सॉल्युबिलिटी अलग है और सॉल्ट की सॉल्युबिलिटी अलग है। बिल्कुल ऐसे ही हमारा एक सोडियम फ्लोराइड होता है, ये भी एक केमिकल है, ठीक है, सोडियम फ्लोराइड।
100 ml वाटर में केवल 4 ग्राम सोडियम फ्लोराइड मिलाया जा सकता है। देखा तुमने, हमने यहां से क्या सीखा? हमने देखा इस एक्टिविटी से कि भाई अलग-अलग सबस्टेंसेस के अलग-अलग सॉल्युबिलिटी हो सकते हैं, किसी का सॉल्युबिलिटी कम हो सकता है, किसी का ज्यादा हो सकता है एट द गिवन टेम्परेचर। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। अब यहीं से हमारे पास दो अलग-अलग solution आते हैं। अनसैचुरेटेड solution क्या है, सबसे पहले हम ये जानेंगे। देखो अनसैचुरेटेड solution बहुत ही क्लियर है। When more solute can be dissolved in a solution at a given temperature, it is called a unsaturated solution. जब तक, जब तक हम सॉल्वेंट यानी जो यहां पर वाटर सॉल्वेंट है ना हमारा, जब तक इस वाटर में शुगर मिलाया जा सके, डिसॉल्व होता रहे, तब तक ये जो solution है ये अनसैचुरेटेड कहलाता है। ठीक है, जब हमारा सॉल्वेंट और ज्यादा सल्यूट डिसॉल्व करता जाए, डिसॉल्व करता जाए और यहां नीचे कोई एक्सेस सल्यूट ना बचे, ऐसे solution को हम अनसैचुरेटेड solution कहते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा सैचुरेटेड solution. सैचुरेटेड solution, ये सी नहीं होना चाहिए, यहां पर स्पेलिंग मिस्टेक है, कोई बात नहीं। सैचुरेटेड solution क्या है? अनसैचुरेटेड का बिल्कुल उल्टा। When no more solute can be dissolved in a solution at a given temperature, it is called a saturated solution. भाई एक ऐसी स्थिति होती है जब हम इसमें शुगर डिसॉल्व करते जाएंगे, डिसॉल्व करते जाएंगे, डिसॉल्व करते जाएंगे, एक ऐसा स्टेज पहुंचेगा जहां पर और ज्यादा शुगर इसमें डिसॉल्व नहीं किया जा सकता, डिसॉल्व नहीं होगा, शुगर बाकी यहां पर इकट्ठा होने लगेगा। तो ऐसे solution को हम सैचुरेटेड solution कहते हैं। ठीक है, जब किसी solution में और ज्यादा सल्यूट ना मिलाया जा सके, ना डिसॉल्व किया जा सके, तो हम उसको सैचुरेटेड solution का नाम देते हैं। ये देखो यहां पर शुगर डिसॉल्व नहीं हो रहा है क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज्यादा शुगर इस वाटर ने डिसॉल्व कर रखा है। ऐसे solution को हम सैचुरेटेड solution कहते हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा। तुमने एक्टिविटी पढ़ी, तुमने इतना कुछ पढ़ा, आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ और इस क्वेश्चन का आंसर करो। पूछ रहा है कि भैया what would happen if you were to take a saturated solution. किसी भी टेम्परेचर में तुम्हें एक सैचुरेटेड solution लेना है और उसे ठंडा कर देना है, उसका टेम्परेचर गिरा देना है, तब होगा क्या? कोई एक solution है जो सैचुरेटेड है, मतलब ऑलरेडी इसमें बहुत ज्यादा सल्यूट मिलाया जा चुका है। अब इसको तुम जब ठंडा करोगे, इसका टेम्परेचर डाउन करोगे तो क्या होगा? होने वाला क्या है भाई, ठंडा करने पर ये जो एक्सेस अमाउंट ऑफ सल्यूट इसमें मिलाया गया है वो नीचे इकट्ठा हो जाएगा, बैठ जाएगा। जी हाँ बिल्कुल, जो सैचुरेटेड solution था हमारा, इसी को हमने ठंडा किया है, तो होगा क्या, ठंडा करने से इसके अंदर जितने भी पार्टिकल्स मिलाए गए हैं वो नीचे इकट्ठा हो जाएंगे।
ठीक है, हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है कंसंट्रेशन ऑफ solution. ये कंसंट्रेशन ऑफ solution क्या है, एग्जांपल देके बताऊं? हाँ भैया एग्जांपल चाहिए मुझे। अच्छा तुम लोग चाय तो पीते होगे? बिल्कुल पीता हूँ भैया, क्या बात है बताइए। देखो कभी-कभी चाय पीते टाइम तुमने देखा होगा कि भाई कभी-कभी जो चाय होती है वो काफी ज्यादा मीठी हो जाती है और कभी-कभी बहुत फीकी होती है, बहुत कम मीठी होती है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि कभी-कभी हम चीनी ज्यादा मिला देते हैं दूध में और कभी-कभी चीनी कम मिलाते हैं। ठीक है, तो भाई इसी को हम कंसंट्रेशन ऑफ solution कहते हैं। समझ गए? मतलब कितना solution कंसंट्रेटेड है, ज्यादा हमने शुगर मिलाया तो जो हमारा solution है वो ज्यादा कंसंट्रेटेड है, कम शुगर मिलाया तो हमारा जो solution है वो कम कंसंट्रेटेड है यानी डाइल्यूट है। ठीक है, तो ये तो हमने एग्जाम्पल दे दिया। आप थोड़ा, अ, डेफिनेशन देख लेते हैं कि यहाँ पर लिखा गया है कि भाई द कंसंट्रेशन ऑफ solution किसे कहते हैं, the amount of solute present in a given amount of solution. मान लो हमारे पास चाय और चीनी और चाय पत्ती मिलाकर जो हमारी फाइनल चाय बनी है, मान लो हमारे पास, अ, 50 एम एल हमने चाय बना ली है। अब इस 50 एम एल चाय में हमने कितना ग्राम शुगर मिलाया है, कितना ग्राम सल्यूट मिलाया है, इसी पर डिपेंड करता है हमारा कंसंट्रेशन ऑफ solution. हमने जितना सल्यूट मिलाएंगे हम कंसंट्रेशन उतना बढ़ता जाएगा, हम जितना कम सल्यूट मिलाएंगे कंसंट्रेशन उतना घटता जाएगा। समझ में आया? ठीक है, डेफिनेशन यही है कि भाई the amount of solute present in a given amount of solution, किसी भी solution में कितना सल्यूट प्रेजेंट है इसी को हम कंसंट्रेशन ऑफ solution का नाम देते हैं। अब यहां पर ना कंसंट्रेशन ऑफ solution को कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास दो अलग-अलग तरीके हैं। देखो, अ, amount of solute upon amount of solution भी तुम कर दोगे ना, तब भी तुम solution का कंसंट्रेशन निकाल सकते हो। I think you got it. चलो अब देखो यहाँ पर हमारे पास फॉर्मूला है कंसंट्रेशन ऑफ solution को कैलकुलेट करने के लिए ना हमारे पास दो मेथड्स हैं। ये देखो, there were various ways of expressing the concentration of solution, but here we will learn only two methods. वैसे तो बहुत अलग-अलग तरीके हैं कंसंट्रेशन निकालने के, जैसे हमने अभी पीछे भी दो देखा, ठीक है, लेकिन अब हम यहाँ पर दो ऐसे मेथड्स का यूज करेंगे जिनका यूज करके आप न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे। देखो आगे ये न्यूमेरिकल है ना, हम इसी फॉर्मूले के बेस पर सॉल्व करेंगे। ये आपके इस चैप्टर का पहला न्यूमेरिकल होगा, फॉर्मूला याद कर लेना, ठीक है। ये फॉर्मूला किस लिए है? ये फॉर्मूला कंसंट्रेशन ऑफ solution निकालने के लिए है। अगर किसी भी न्यूमेरिकल में आपसे कह दे कि कंसंट्रेशन ऑफ solution निकालो तो आप इन्हीं दोनों फॉर्मूले का यूज करोगे। गॉट इट? देखो सबसे पहला फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले को हम मास बाई मास परसेंटेज का नाम देते हैं। दूसरे फॉर्मूले को हम मास बाई वॉल्यूम परसेंटेज का नाम देते हैं। अब आपको क्वेश्चन में दिया गया रहता है कि आपको मास बाई मास निकालना है या मास बाई वॉल्यूम निकालना है। क्वेश्चन में जो दिया है उसके हिसाब से आप फॉर्मूला यूज कर सकते हो। इन्हीं फॉर्मूले पर बेस हमारे पास एक न्यूमेरिकल है and this is basically the numerical number 1 of this chapter. ये न्यूमेरिकल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और पहला, पहला न्यूमेरिकल इस चैप्टर का करते हैं इसे। बोल रहा है कि भाई एक solution है जिसके अंदर 40 ग्राम ऑफ कॉमन सॉल्ट है और 320 ग्राम ऑफ वाटर है, इन दोनों को मिलाया गया है और एक solution बना दिया गया है। आपको क्या कैलकुलेट करना है? Calculate the concentration of solution in terms of mass by mass वाला solution हमें निकालना है। अच्छा, मास बाय मास वाले का तुरंत फॉर्मूला देखो, mass of solute upon mass of solution into 100। तुरंत फॉर्मूला को लिख लो। सबसे पहला काम होना चाहिए फॉर्मूला लिखो। फॉर्मूला याद है तो सब याद है। कंसंट्रेशन को कैलकुलेट करने के लिए किस मेथड से? मास बाय मास से। फॉर्मूला क्या होगा? Mass of solute, mass of solute upon mass of solution, mass of solution, और परसेंटेज निकालना है चूंकि, इसलिए हम मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से, बिल्कुल कर देंगे। अच्छा, हमें मास ऑफ सल्यूट तो दिया गया है कि भाई जो कॉमन सॉल्ट है वो 40 ग्राम है हमारे पास, तो सल्यूट तो हमें दिया गया है कि सल्यूट हमारे पास कितना है, 40 ग्राम ऑफ कॉमन सॉल्ट, यानी जो सल्यूट है वो 40 ग्राम है। और solution, दूसरा हमें solution चाहिए। solution किसे कहते हैं? जब दोनों चीज को मिलाएंगे तब solution बनेगा, ठीक है। तो 40 ग्राम, अ, सॉल्ट है हमारे पास, 40 ग्राम का हमारे पास कॉमन सॉल्ट है, प्लस 320 ग्राम हमारे पास वाटर है, ठीक है। इन दोनों को प्लस कर दो, हो गया हमारे पास टोटल 360 ग्राम ऑफ solution, ठीक है। तो अब हमें दोनों का मास पता है, सल्यूट का भी मास पता है और solution का भी मास पता है। फॉर्मूले में पुट करो, mass of solute equal to 40 upon 360 multiplied by 100। तो ये जीरो इस जीरो से चला जाएगा, 40 इंटू 10 हो जाएगा 400, 400 डिवाइडेड बाई 36। 400 को जब डिवाइड करोगे 36 से तो हमारा जो फाइनल आंसर है वो आएगा 11.1 परसेंटेज में आएगा। क्यों परसेंटेज में आएगा? क्योंकि भाई क्वेश्चन ध्यान से देखो, तुमसे परसेंटेज ही तो पूछ रहा है, मास बाई मास परसेंटेज पूछ रहा है, तो हमारे पास है 11.1% इस फॉर्मूले का यूज करके। तो आई होप आपने न्यूमेरिकल सीख लिया होगा। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट तरीके के मिक्सचर की तरफ। टॉपिक नंबर 2.2.2, व्हाट इज अ suspension. Suspension किसे कहते हैं? अगर हिंदी में बात करें ना तो suspension को कहते हैं निलंबित करना या बाहर कर देना। मतलब suspension एक ऐसा मिक्सचर होता है जो अपने सल्यूट को, suspension में जो कुछ भी मिलाया जाता है उसको वो डिसॉल्व नहीं करता, उसको वो बाहर कर देता है, ठीक है। चलो पढ़ते हैं suspension क्या है। नॉन होमोजीनियस सिस्टम। सबसे पहली चीज बता दिया है कि जो suspension होता है वो एक तरीके का नॉन होमोजेनियस सिस्टम है, यानी परफेक्टली डिसॉल्व नहीं होता है। ठीक है, अ, suspension को आप एक्टिविटी नंबर 2.2 में देख सकते हो। हमने वो एक्टिविटी करी नहीं है, इसलिए मैंने आपको एक पिक दिखा रहा हूं मैं बगल में। आप ये पिक्चर देख रहे हो, ये सैंड इन वाटर का पिक्चर है। जब हम सैंड को वाटर में मिलाते हैं तो सैंड इन वाटर एक तरीके का suspension का एग्जाम्पल होता है। ठीक है, अब एग्जैक्टली जानो suspension क्या है, यहां से लेके यहां तक इसकी डेफिनेशन है कि भाई जो suspension होता है वो एक तरीके का हेट्रोजीनियस मिक्सचर है, यानी ये परफेक्टली डिसॉल्व नहीं होता है। The solute particles do not dissolve but remain suspended throughout the bulk of the medium. यानी suspension एक ऐसा हेट्रोजीनियस मिक्सचर है जिसमें उसके जो सल्यूट पार्टिकल्स होते हैं वो परफेक्टली डिसॉल्व नहीं होते हैं, बल्कि सस्पेंडेड यानी इधर-उधर मीडियम में घूमते रहते हैं। ऐसे मिक्सचर्स को हम suspension कहते हैं। जो suspension के पार्टिकल्स होते हैं वो थोड़ा ज्यादा बड़े होते हैं, इसलिए particles of a suspension are visible to the naked eye. हमारी खुली आंखों से suspension के पार्टिकल्स देखे जा सकते हैं। ठीक है, चलो प्रॉपर्टीज ऑफ suspension जानते हैं भाई कि suspension की प्रॉपर्टीज क्या है, मतलब suspension क्या क्या बिहेवियर शो करता है। सबसे पहला जो suspension है वो एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर है, यानी, अ, जैसे एग्जांपल मैंने लिया था सैंड वाटर का। ठीक है, सैंड में वाटर परफेक्टली डिसॉल्व नहीं होता है, इसलिए ये एक तरीके का हेट्रोजीनियस मिक्सचर है। ठीक है, सैंड वाटर क्या है, ये suspension है। Got it? Suspension क्या होता है? Suspension एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर है। Let's move to second property of suspension. Second property of suspension क्या कहता है? कह रहा है कि भाई the particles of a suspension can be seen by the naked eye. जो suspension के पार्टिकल्स होते हैं वो थोड़ा साइज में बड़े होते हैं, इसलिए हम इन्हें खुली आंखों से देख सकते हैं। Third, the particle of a suspension scatter a beam of light passing through it and make its path visible. जो suspension मिक्सचर होते हैं, यानी, अ, अगर आप वाटर में सैंड को मिलाओ, ठीक है, तो आपने देखा होगा कि जब कभी भी मान लो इधर से हम लाइट भेजते हैं, मान लो ये टॉर्च है और इधर से हम लाइट भेज रहे हैं, तो जो लाइट का पाथ होता है वो इस suspension के थ्रू होकर गुजरता है और हमें साफ-साफ दिखाई देता है। समझ गए? और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि भाई जो suspension के पार्टिकल होते हैं वो थोड़ा बड़े साइज में होते हैं। ठीक है, गॉट इट? तीन प्रॉपर्टीज हमने समझ ली। फोर्थ प्रॉपर्टी देखते हैं कि the solute particle settle down when a suspension is left undisturbed. मैंने कहा है आपको कि जैसे suspension का एग्जांपल मैंने लिया था सैंड वाटर, अगर सैंड वाटर को तुम डिस्टर्ब ना करो, टच ना करो, तो इस वाटर में जितना भी सैंड मिलाया गया है वो कुछ देर बाद नीचे जाकर बैठ जाता है सेटल डाउन हो जाता है, ठीक है। और इसलिए हम ऐसा कह सकते हैं कि जो suspension होता है वो एक अनस्टेबल मिक्सचर है। Got it? They can be separated from the mixture by the process of filtration. क्योंकि सैंड आसानी से नीचे बैठ जाता है, इसलिए हम इस मिक्सचर को, सैंड और वाटर को आसानी से अलग भी कर सकते हैं फिल्टर करके। अगर हम फिल्टर पेपर लगा दें तो वाटर पूरा नीचे चला जाएगा और सैंड ऊपर फिल्टर हो जाएगा। When the particle settle down, the suspension breaks and it does not scatter light anymore. अब ये जो सैंड है, अब ये जब नीचे जाकर सेटल डाउन हो जाता है तो ये पूरा मिक्सचर अब suspension नहीं कहलाता है और ना ही ये अपने थ्रू लाइट को पास करा पाता है, स्कैटर करा पाता है, ठीक है। तो these are the properties of suspension. I hope you had already understood the topic. So this is all about this chapter. आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी। वीडियो में हमने जो कुछ भी कर सकना था हमने किया है। तो अगर वीडियो पसंद आई हो यार तो अपनी तरफ से एक लाइक जरूर करें। मिलते हैं इस वीडियो के सेकंड पार्ट के साथ जल्द ही। तब तक के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। जय हिंद, बाय बाय।